Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Tasleem और आज के वीडियो में हम बात करेंगे Frankfinn institute के बारे में। तो अगर आप एविएशन ड्रीमर हैं, अगर आप एविएशन इंडस्ट्री में अपना सक्सेसफुल करियर बनाना चाहते हैं तो आपने Frankfinn institute के बारे में तो सुना ही होगा कि जो आलिया भट्ट हैं वो Frankfinn institute की ब्रांड एम्बेसडर हैं, जो जिन्होंने अपनी मूवी में भी इस इंस्टीट्यूट को प्रमोट किया था। तो आज मैं इस वीडियो में आपको Frankfinn institute के बारे में सब कुछ बताऊंगी। मैं मैं अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो मेरा एक्चुअली Frankfinn से ना कोई पर्सनल ग्रजेस है मेरे Frankfinn से, ना मैं इस वीडियो में Frankfinn को प्रमोट करने जा रही हूँ। मैं आपके साथ अपना ऑनेस्ट फीडबैक आपके साथ, रिव्यू आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Frankfinn एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जो आपको ना ही एविएशन फील्ड, आपको एविएशन के साथ साथ आपको ट्रैवल एंड टूरिज्म मैनेजमेंट, आपको हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में भी जॉब्स प्रोवाइड करवाने में हेल्प करता है। ठीक है, तो अगर आप एवी अगर आप cabin crew बनना चाहते हैं, अगर आप ग्राउंड स्टाफ मेंबर बनना चाहते हैं, आप एविएशन इंडस्ट्री में सक्सेसफुल एंट्री करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको Frankfinn institute इंटरव्यूज़ को क्रैक करवाने में हेल्प करता है, राइट। तो अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन आया होगा कि अगर आप cabin crew बनना चाहते हैं तो आपको क्या जो ये इंस्टीट्यूट्स हैं वो ज्वाइन करना मैंडेटरी है। तो मैं आपको पर्सनली ये बताती हूँ कि अगर आपको इस फील्ड के बारे में थोड़ा बहुत भी नॉलेज है तो आपको कोई भी ज़रूरत नहीं है Frankfinn या कोई और इंस्टीट्यूट ज्वाइन करने का, बिकॉज़ आजकल यूट्यूब पे आजकल सब कुछ अवेलेबल है। तो आपको इंटरव्यूज़ की डेट, टाइमिंग, आपको इंटरव्यूज़ में क्या करना है, आपको हर चीज़ आपको मिल सकती है यूट्यूब पे, राइट। सो हम बात करेंगे इस वीडियो में Frankfinn के बारे में कि Frankfinn क्या करवाता है बेसिकली एंड प्लेसमेंट्स Frankfinn करवाता है या नहीं, राइट। सो मैं आपके साथ ऑनेस्ट रिव्यू शेयर करने जा रही हूँ। सो प्लीज़ ये आप ऐसा ना सोचें कि ये मुझे Frankfinn प्रमोट करने के लिए कुछ कुछ पे कर रही है एंड uh, मैं Frankfinn के बारे में अपने ऑनेस्ट फीडबैक शेयर करने जा रही हूँ आपके साथ। तो Frankfinn में आपके uh, दो कोर्सेज अवेलेबल हैं। एक कोर्स है आपका ट्वेल्व मंथ्स का एंड एक कोर्स है आपका सिक्स मंथ्स का, राइट। सो ट्वेल्व मंथ्स का जो कोर्स है Frankfinn का, वन ईयर का जो कोर्स है उसकी आपकी फ़ीस है one point five lakhs and जो सिक्स मंथ्स का कोर्स है उसकी फ़ीस है वन लाख, राइट। सो आपको Frankfinn में क्या करवाया जाता है कि मॉड्यूल वाइज आपको मॉड्यूल्स करवाए जाते हैं, राइट। सो ट्वेल्व मंथ्स का जो कोर्स है उसमें आपके सेवन या एट मॉड्यूल्स होते हैं। तो आपको मॉड्यूल्स को कंप्लीट करने के बाद में आपको असेसमेंट भी देना पड़ता है। अगर आप असेसमेंट को मिस करते हैं या आप उस मॉड्यूल को पास नहीं कर पाते हैं तो आपको वो सर्टिफिकेट नहीं मिलता है, राइट। सो जैसे सबसे पहले आपका जो मॉड्यूल होता है Frankfinn में वो होता है इंग्लिश इन्हेंसर का, देन आपका ग्रूमिंग का, देन पर्सनालिटी डेवलपमेंट का जो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट मॉड्यूल है, देन आपका हॉस्पिटैलिटी का, ट्रैवल एंड टूरिज्म मैनेजमेंट का, इंटरव्यू स्किल्स का। तो इस तरह स्विमिंग की भी क्लास होती है वन मंथ की आपकी Frankfinn में। उसके बाद में Frankfinn क्या करवाता है, आपको आपको इंटरव्यूज़ की तैयारी करवाता है, आपके मॉक इंटरव्यूज़ करवाता है ताकि आप इंटरव्यूज़ में कॉन्फिडेंट फील कर सकें, ठीक है। तो अब आपके माइंड में ये क्वेश्चन होगा कि अगर आप एयर होस्टेस बनना चाहते हैं, अगर आप हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री में अपना करियर बनाना चाहते हैं, ट्रैवल एंड टूरिज़्म मैनेजमेंट में अपना करियर बनाना चाहते हैं, तो क्या ये मैंडेटरी है कोई भी इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना? तो मैं आपको पर्सनली ये बता बताना चाहती हूँ कि अगर आपको इस फील्ड के बारे में थोड़ा कुछ थोड़ा बहुत भी नॉलेज है तो आप यूट्यूब की हेल्प से, आप अपने इंटरनेट की हेल्प से, फ़ोन के की हेल्प से आप खुद इंटरव्यूज़ को क्रैक कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि cabin crew बनने के लिए क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरियाज हैं। तो ये इंस्टीट्यूट बेसिकली क्या करवाते हैं, अगर आपको आपको इस फील्ड के बारे में बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है एंड अगर आपके पेरेंट्स अफोर्ड कर सकते हैं तब आप Frankfinn institute ज्वाइन कर सकते हैं। बट बट मैं आपको ये सजेस्ट करूँगी कि अगर आपके कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे हैं, अगर आप कॉन्फिडेंट हैं, तो आप इंटरव्यूज़ आराम से क्रैक कर सकते हैं। आपको कोई भी इंस्टीट्यूट Frankfinn की तरह ज्वाइन करने की ज़रूरत नहीं है, राइट। सो जब आप इंटरव्यूज़ देने जाएंगे तो तब अगर आपके पास Frankfinn institute का डिप्लोमा है तो कोई भी आपको प्रेफरेंस नहीं देगा कि हाँ इसने Frankfinn से कोर्स किया है तो हम इसको सिलेक्ट कर लेते हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जो जो रिक्रूटर्स हैं वो आपके टैलेंट को, आपके नॉलेज को, आपके कम्युनिकेशन स्किल्स को चेक करते हैं। अगर आप अगर आपने कोई भी कोर्स या, या डिप्लोमा नहीं किया है, अगर आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट नहीं है, तो इट डजेंट मैटर। जो इंटरव्यूअर हैं उनको आपके स्किल से, आपकी कम्युनिकेशन स्किल से, आपके टैलेंट से, आपको आपके नॉलेज से मतलब है, राइट। सो अगर आपके पास Frankfinn का इंस्टीट्यूट Frankfinn institute का सर्टिफिकेट है, फिर भी आप कॉन्फिडेंट नहीं है, फिर भी आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छी नहीं है, तब आपको Frankfinn जो है वो आपको हेल्प नहीं, जो आपका Frankfinn का सर्टिफिकेट है वो आपको नहीं हेल्प कर सक, सकता सिलेक्शन में, राइट। सो मैं आपको इस वीडियो के थ्रू ये बताना चाहती हूँ कि अगर आप रियल में cabin crew बनना चाहते हैं सो आपको अपने इंग्लिश कम्युनिकेशन स्किल्स पे आपको आपको ध्यान देना चाहिए, आपको आपकी पर्सनालिटी पे, ग्रूमिंग स्टैंडर्ड पे, इन सब पे ध्यान देना चाहिए, राइट। आई होप आज के वीडियो में आपको Frankfinn के बारे में सारे डाउट्स क्लियर हो चुके हों। फिर भी अगर आपको कुछ डाउट्स हो, कुछ कन्फ्यूजन हो, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। तो एक्चुअली Frankfinn में जो भी स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स हैं उनको उनमें से आपको दो तरह के स्टूडेंट्स मिलेंगे। तो uh, को, कोई कोई स्टूडेंट्स ऐसे होते हैं जिनसे आप पूछेंगे कि Frankfinn institute कैसा है, तो वो आपको यही बोलेंगे कि हमें ठग लिया है एंड लूट लिया है एंड वो आपको प्लेसमेंट्स नहीं करवाते हैं एंड बिल्कुल अच्छा इंस्टीट्यूट नहीं है। तो देखिए फ्रेंड्स, ऐसा कुछ नहीं है। अगर अगर आपके पेरेंट्स आपको Frankfinn में आप जाने के लिए आप अफोर्ड कर सकते हैं आपके पेरेंट्स एंड फैमिली, तो आपको अगर आप अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं तो आपको जाना चाहिए, बिकॉज आपको कुछ ना कुछ सीखने को ही मिलेगा, राइट। सो अगर आपके कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे हैं, अगर आपके ग्रूमिंग स्टैंडर्ड अच्छे हैं, अगर आपकी पर्सनालिटी अच्छी है, तब आई वुड सजेस्ट यू कि आप बिना किसी सर्टिफिकेट के भी, बिना Frankfinn के भी आप इंटरव्यूज़ दे सकते हैं एंड आप सेलेक्ट भी हो सकते हैं। तो इंटरव्यूज़ आपने जब भी दिए हैं, अगर आप Frankfinn से आपने अपना सर्टिफिकेट किया है एंड आपके एक्सपीरियंसेस अच्छे नहीं हैं, तो यहाँ पर मैं आपको एक बात सजेस्ट करना चाहूँगी कि अगर आपका रिक्रूटर आपसे पूछे कि आपका Frankfinn के साथ एक्सपीरियंस कैसा था, तो please do not say that कि Frankfinn जो है फ्रॉड है, Frankfinn ने हमें लूट लिया है, because it it shows that कि आप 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 कंप्लेन करते हैं, आपका नेगेटिव नेचर है। सो आपका अगर Frankfinn में आपने ये कोर्स किया है, सो प्लीज़ अगर आप दूसरों को बताएं तो उसके बारे में ऑनेस्टली बताएं, राइट। सो Frankfinn जो है, मैंने मेरे जो पर्सनल थॉट्स हैं, पर्सनल एक्सपीरियंस है, वो आपके साथ शेयर किए हैं। तो किसी और से आप पूछेंगे जो Frankfinn में, उनके अलग अलग व्यूज़ होंगे, अलग एक्सपीरियंस होंगे, राइट। सो अगर आपकी फैमिली में आप, आप आपकी फैमिली अफोर्ड कर सकती है आपको Frankfinn के लिए, then you should definitely go for that, क्योंकि आपको ज़रूर कुछ नया सीखने को मिलेगा, राइट। सो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक करना ना भूलें, और आपको career videos और एविएशन से रिलेटेड वीडियोस, interview से related videos and English learning से रिलेटेड वीडियोस के लिए आप इस चैनल को subscribe कर सकते हैं। आपको ज़रूर कुछ नया सीखने को मिलेगा रोज़। एंड इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें, जो आपके फ्रेंड्स एविएशन इंस्टीट्यूट ज्वाइन करना चाहते हैं उनके साथ शेयर करना ना भूलें। And thank you so much for watching this video.